हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आज के दिन के जो जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोस थे सभी वीडियो की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जरूर उनको स्टडी करना। अगर आपने फर्स्ट टाइम विजिट किया है इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को हिट करके ऑल भी जरूर सिलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ फ्री Stock Market Classes इस चैनल को भी आप चाहो तो सब्सक्राइब कर सकते हो, बेल आइकन को हिट करके यहाँ पे भी ऑल जरूर सिलेक्ट कर लेना। कल सुबह साढ़े दस बजे यस रिमाइंडर सेट करके रख लेना, इस चैनल के ऊपर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो आने वाला है आप लोगों के लिए, तो इस चैनल का लिंक भी आपको ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल तो इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। स्टॉक मार्केट की बात करें तो यहाँ पे नेगेटिविटी बहुत ही ज़्यादा देखने को मिल रही है, खबर ही वैसी है, राइट, वॉर जैसी सिचुएशंस एंड एक बार ऐसी चीज़ें ट्रिगर होना स्टार्ट हो जाती है, सो छोटी मोटी खबरें भी इजीली यहाँ पे क्या कर सकती है, बाज़ार को और भी यहाँ पे प्रेशराइज कर सकती है। ये हमेशा चलता रहता है बाज़ार में। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो ऐसी गिरावट के माहौल में बहुत सारे अलग-अलग रिक्वेस्ट आते रहते हैं। एक बहुत ही अच्छा रिक्वेस्ट यहाँ पे आया था, इसके चलते ये वीडियो में बना रहा हूँ। देखिए, मैं अगेन डिस्क्लेमर हमेशा मैं देता हूँ, मैं कोई रिकमेंडेशन आपको देता नहीं हूँ, ये आपके ऊपर है, आप जाना चाहते हो तो आप जा सकते हो इस कंपनी के साथ, राइट। कंपनी खराब नहीं है इतना तो मैं आप लोगों को कह सकता हूँ। हाँ, रिक्वेस्ट क्या थी कि सर अभी के हिसाब से बात करें, देखिए मार्केट बहुत अच्छा भागा था, बहुत सारे कंपनी का वैल्यूएशन पी भी बहुत ज़्यादा महंगा था ये और वो, पर ऐसी कोई कंपनी है जो कि अच्छा खासा यहाँ पे करेक्ट हुई है, राइट, जो कि वैल्यूएशन के हिसाब से पी भी उसका बहुत ही अच्छा रीजनेबल है, प्लस कंपनी के अभी के क्वार्टर थ्री के जो रिजल्ट जस्ट अभी अभी हुए थे वो भी कंपनी ने बहुत अच्छे दिखाए हैं, प्लस कंपनी फंडामेंटली स्ट्रांग हो, पुरानी हो, या फिर अ, अभी की जो सिचुएशन है उसके चलते इस कंपनी को कोई खतरा ना हो, मतलब अगर बोलते हैं ना कि कोविड भी था यहाँ पे, क्या पता कोविड जैसी कुछ चीज़ें वापस आ जाए तो उस कंपनी को कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। तो दोस्तों स्टॉक मार्केट इतना वास्ट है, यहाँ पे इतने सारे कंपनीज है दोस्तों, आप अगर प्रॉपरली आइडेंटिफाई करने जाओगे तो येस ऐसे कंपनीज आप लोगों को ज़रूर मिलेंगे। तो चलिए ऐसी कंपनी मैं आप लोगों के सामने रखना चाहूँगा। तो आ जाते एक एक पैरामीटर के साथ ही हम लोग यहाँ पे आगे बढ़ेंगे तो आप लोगों को अंदाज़ा यहाँ पे आ जाएगा। दोस्तों सबसे पहले स्टार्ट करेंगे यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न से। देखिए ये कंपनी की अगर मैं बात करूँ ना, बहुत ही पुराने समय से ये कंपनी यहाँ पे काम कर रही है। सो दोस्तों आप पूछोगे कि मतलब स्टॉक मार्केट में लिस्टिंग के हिसाब से कब से, तो ये देखिए 2006 से आप लोगों को एक कंपनी का डेटा देखने को मिलेगा, 2006 से लेके अभी तक। तो मतलब बहुत सारे अप्स एंड डाउन्स देखे हैं, 2008 देखा है, 2013 12 की अगर हम लोग बात करें, 14 की बात करें, 2020 क्रैश की बात करें, सब कुछ ये कंपनी ने एंड इनके मैनेजमेंट ने ये सारी चीज़ें झेली है। सो शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे प्रमोटर कितने 38% है। प्रमोटर 38% होना कोई गलत बात नहीं है, राइट। आप देख सकते हैं साइडवेज इंस्टीट्यूशंस भी होने चाहिए, जो कि आप देख सकते हैं अच्छे खासे 36% यहाँ पे इंस्टीट्यूशंस भी है। डीआईएस की बात करें, इंस्टीट्यूशंस मतलब फॉरेन की मैं बात करूँ, डीआईएस की बात करें तो लगभग यहाँ पे सवा फोर्टीन परसेंट के आसपास आप लोग बोल सकते हो, पंद्रह परसेंट के बीच में। एंड पब्लिक की अगर हम लोग बात करें दस ग्यारह परसेंट के आसपास, मतलब हर कोई यहाँ पे इस कंपनी में अच्छा खासा इक्वल कंट्रीब्यूशन रखा हुआ है, क्योंकि प्रमोटर के यहाँ पे अगर हम लोग बात करें चालीस परसेंट के आसपास का स्टेक है, तो सिक्सटी परसेंट भी हम लोग को अच्छा खासा इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होते हुए देखने को मिला है। सो चलिए, कंपनी दो हज़ार छह से लिस्टिंग के हिसाब से तो बिजनेस देखने को मिल रहा है, प्लस प्रमोटर होल्डिंग भी इतने पुराने समय से अच्छा खासा ही देखने को मिल रहा है, एंड इंस्टीट्यूशंस भी इनमें इन्वॉल्व है। पॉइंट नंबर वन। अभी आ जाते हैं पॉइंट नंबर टू के ओर। और दोस्तों वो चीज़ है यहाँ पे मार्केट कैप। यस, आप इस कंपनी का मार्केट कैप यहाँ पे देखोगे कितना है, 55,814 करोड़। एंड वो भी जब बाजार में प्रेशर है तो ये भी कंपनी 30, 35, 40 परसेंट नीचे अपने टॉप लेवल से। इसका अर्थ ये नहीं कि कंपनी खराब हो गई दोस्तों, पूरा जितने भी स्टॉक्स है सब नीचे ही है। सो ये अगर आपको समझ में आ गया तो फिर आप मार्केट में टिक जाओगे, वरना प्रेशराइज होकर आप एग्जिट करोगे। सो मार्केट कैप इतना मतलब नीचे आने के बावजूद भी 55,000 मतलब एक बहुत बड़ी लार्ज कैप कंपनी है, इतना भी हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं। चलिए ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, बहुत ही ब्यूटीफुल चीज़ कौन सी जो आप रिक्वायर्ड मतलब आपके जो कमेंट सेक्शन की सबसे बड़ी रिक्वायरमेंट थी कि स्टॉक का पी की भी बात करें ओनली फाइव टाइम्स, मतलब रीजनेबल है हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं। हाँ, कुछ कंपनी देखिए पी हाई होना ये कोई गलत नहीं होता है, ऐसे बहुत सारे कंपनीज है जिनका पी कई सालों से आप लोगों को तीन डिजिट में ही देखने को मिल रहा है, वो कंपनियां बढ़ती ही जा रही है। वो डिपेंड करता है कि आप उतना वैल्यूएशन मतलब उतना पैसा देने के लिए रेडी हो या नहीं। मोबाइल फ़ोन की बात करें, आपको पाँच हज़ार में भी मोबाइल फ़ोन मिल जाएगा और पचास हज़ार में भी मिल जाएगा, राइट। एंड अगर आप ढूंढने जाओगे तो आपको पाँच लाख तक भी मोबाइल फ़ोन मिल जाते हैं, राइट। तो बताने का मकसद क्या है कि आप पे करने के लिए रेडी हो या नहीं, उसके ऊपर ये सारी चीज़ें निर्भर करती है। हाँ, आप ज़रूर बोल सकते हो कि ये सेलफोन बहुत ज़्यादा महंगा है, ओवर वैल्यूड है, ओवर प्राइस है, राइट। बट उसी टाइम किसी को लग सकता है नहीं इसके वैल्यू बिल्कुल वर्थ है, यहाँ पे ये है वो है, एंड उसके चलते वो स्टॉक्स को वहाँ पे खरीद सकते हैं। सो यहाँ पे स्टॉक पी की बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे फाइव पॉइंट सिक्स थ्री टाइम्स का हम लोग को पी भी देखने को यहाँ पे मिल रहा है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें फेस वैल्यू कंपनी का, दस का फेस वैल्यू हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। नेक्स्ट आपका सबसे बड़ा जो रिक्वायरमेंट था कि कंपनी के अभी के क्वार्टरली रिजल्ट भी अच्छे होने चाहिए, तो दोस्तों यस, इस कंपनी के नंबर अच्छे थे और ये सिर्फ बोलने के लिए नहीं, मार्केट में जब नंबर्स आ गए और नेक्स्ट दिन जब ये स्टॉक खुला तो ज़बरदस्त तेज़ी आई थी, दस परसेंट से भी ज़्यादा की तेज़ी, मतलब मार्केट ने भी जो ओवर एक्सपेक्टेशन रखी थी उसको भी इस कंपनी ने बीट किया, राइट। सो चलिए आ जाते हैं कंपनी के जो अभी के क्वार्टर के मतलब दिसंबर 21 के जो नंबर्स थे उसके हिसाब से अगर मैं बात करूँ तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो जो सेल्स था पहले two ninety seven, three hundred के रेंज में, थ्री सिक्सटी फोर जो इस कंपनी ने फोर हंड्रेड तक हम लोग को लेते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। एंड कंपनी के एक्सपेंस भी कंपैरेटिवली कंट्रोल रखे तो डबल मुनाफा, सेल्स भी बढ़ा दिया, एक्सपेंस भी कम किया, तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट देख लेना जो बहुत ही छोटा नजर आ रहा था वो सीधा आप देख सकते हैं वन वन फोर, मतलब तीन डिजिट में हम लोग को जंप देखने को मिले। आप ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन से भी अंदाज़ा लगा सकते हो कि कैसे सिंगल डिजिट में हम लोग को देखने को मिला था, जो कि अभी ट्वेंटी सेवन परसेंट तक जाते हुए देखने को मिला है। सो, ये जो रिक्वायरमेंट थी कि क्वार्टर के नंबर्स अच्छे होने चाहिए थे, पी रेशियो अच्छा होना चाहिए था, कंपनी देखा गया तो लार्ज कैप ही है, फिफ्टी फाइव थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैप है।
आज के ज़माने, आज के ज़माने के मतलब जस्ट अभी अभी नहीं आए हैं, बहुत ही पुराने समय से। एंड जो आपका आखिरी सवाल था कि यहाँ पे जो कंपनी का बिजनेस मॉडल है वो तो सबसे मेन चीज़ है कि उससे कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। तो दोस्तों यस, ये कंपनी का जो बिजनेस है वो ऑनलाइन है, ये ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के ऊपर यहाँ पे काम कर रही है। एंड जैसे मैं नाम लेना शुरू करूँगा आपको पता चल जाएगा कि Jeevan Saathi dot com, yes, then उसी के साथ साथ शिक्षा डॉट कॉम, उसी के साथ साथ ninety nine acres dot com, then Naukri dot com. आपने बिल्कुल सही गेस किया है, मैं बात यहाँ पे कर रहा हूँ इन्फो एज की, या फिर नौकरी जो इसी का शॉर्ट फॉर्म हम लोग कह सकते हैं, दूसरा नाम है यहाँ पे। तो इन्फो एज एक बहुत बड़ी कंपनी है दोस्तों, इसी की हम लोग यहाँ पे बात कर रहे थे। आप देख सकते हो बहुत सारी अलग-अलग चीज़ें आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलेगी एंड अलग-अलग सेक्टर में इनके बिजनेसेस हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। एंड सभी के सभी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म वाले बिजनेसेस है। एंड आपको पता है कि भविष्य में ये सारी चीज़ें हम लोग को और भी अच्छी तरीके से डेवलप होते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाली है। सो ये कोई आज की कंपनी नहीं है। एंड सबसे मेन एक और एक बेस्ट चीज़, कौन सी बेस्ट चीज़ कि ये कंपनी अभी अभी हम लोग को क्या देखने को यहाँ पे मिलने वाला था कि निफ्टी 50 के नॉमिनेशन में दो कंपनियां थी, एक थी अपोलो हॉस्पिटल एंड सेकंड थी इन्फो एज। हम लोग जरूर कह सकते हैं कि अपोलो हॉस्पिटल ने बाजी मार ली, बट इसका अर्थ ये नहीं कि इन्फो एज खराब हो गया, बर्बाद हो गया। आप सोच के देखिए, जैसे मैं बार बार कहता हूँ, जो भी आप लोग जो अवार्ड के सेरेमनीज देखते हैं, बड़े-बड़े स्पोर्ट्स पर्सन की अगर हम लोग बात करें तो जो जीतता है उसका अर्थ ये नहीं कि जो बाकी के नॉमिनेशंस थे वो खराब थे, वो भी उसी के लेवल के रहते हैं। हाँ, 19-20 का फर्क रहता है, दैट्स इट. तो इन्फो एज भी कोई खराब कंपनी नहीं दोस्तों, बहुत अच्छी कंपनी है। एंड अच्छी कंपनी का डेफिनेशन ये नहीं कि वो नीचे नहीं आएगी। ये देखिए लगातार हम लोग को नीचे गिरते हुए देखने को मिल रहा है। इससे हाँ, मैं डिस्क्लेमर देना भूल गया कि येस, ये कंपनी मेरे पास भी बहुत पुराने समय से और बहुत ही अच्छी कंपनी है। या इस चैनल के ऊपर आप लोगों को प्लेलिस्ट में इसका वीडियो भी मिल जाएगा, जब मैंने इससे रिलेटेड एक प्रॉपरली वीडियो भी बनाया था, आप चाहो तो उसको भी रेफर कर सकते हो। तो ये कंपनी आप देख सकते हो लगभग 30% हम लोगों को डाउन यहाँ पे देखने को मिल रही है, जो कि मार्केट में प्रेशर है, तो यहाँ पे रीजन मिल ही जाता है प्रॉफिट बुकिंग का। देखिए मैं अगेन एंड अगेन कह रहा हूँ, ये कोई दी एंड नहीं है कि यहाँ पे सब कुछ खत्म हो गया करके अभी कंपनीज यहाँ पे कमाई नहीं पाएंगी। ये एक रिएक्शन रहता है जो कि हम लोग को देखने को मिल रहा है। एंड वैल्यूएशन के हिसाब से अगर आप जाना चाहते हो तो ये सारी चीज़ें आप लोगों के सामने है, तो आप ज़रूर चाहो तो नौकरी इन्फो एज को यहाँ पे खुद से स्टडी यहाँ पे कर सकते हो। ये मेरा कोई रिकमेंडेशन नहीं, मैं बार बार कह रहा हूँ। एक साल की बात करें तो ये देखिए जितना यहाँ पे भागा था वापस हमें नीचे, तो इसलिए कहते हैं शॉर्ट टर्म में तो ये चीज़ें चलती रहती है। आप थोड़ा लंबी अवधि का चार्ट पैटर्न देखोगे, पाँच साल का चार्ट पैटर्न कितने पाँच साल में 431% के रिटर्न। तो जो पाँच साल तक यहाँ पे बैठे हुए हैं वो चुपचाप यहाँ पे एंजॉय कर रहे हैं प्रॉफिट को, उनको ये पता है कि ये सारी चीज़ें चलती रहती है। देखिए ये आज की बात नहीं है, 2020 में भी ये कंपनी जिस लेवल पे क्रैश हुई थी उन लोगों को पता है 50-60% क्रैश हुआ था स्टॉक अप्रॉक्सीमेटली। सो ये चीज़ें यहाँ पे चलती रहती है। इसका अर्थ ये नहीं कि कंपनी के बिजनेसेस खराब होते हैं, वो प्रेशर है। जब मार्केट पूरा भागेगा ना तो वापस ये स्टॉक इतने तेज़ी से भागेंगे कि फिर सभी लोग भागते हुए ट्रेन को पकड़ने के लिए आ जाते हैं। सो अगर आप लोग सोचना ही चाहते थे कि आपकी जो रिक्वायरमेंट थी उसके हिसाब से कंपनी मैंने आप लोगों के सामने रखी है, ऐसे बहुत सारे कंपनीज आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएंगे। सो ज़रूर आप इन्फो एज के बारे में, नौकरी के बारे में, इस कंपनी के बारे में विचार यहाँ पे कर सकते हैं। आज की कंपनी बहुत पुरानी कंपनी है, इसके पहले भी ऐसे बड़े बड़े डीप डाउन्स गिरावट है हम लोगों को देखने को मिली है। एंड मैं अगेन कहना चाहूँगा कि बाजार अगर नीचे जाते तो ये और भी नीचे जा सकते हैं। सो आप एस I P के मोड में भी इसमें यहाँ पे इन्वेस्टमेंट अगर जारी रखते हो तो लॉन्ग टर्म में आपको बहुत अच्छा फायदा मिलेगा। 2020 के वक्त भी यही बोला था, पर बहुत क्विक रिजल्ट नहीं मिल रहे थे एंड बाद में जब ये भागा 2020 के बाद, मतलब सब लोग देखते रह गए। तो इसलिए कहना चाहता हूँ दोस्तों, जो आप इन्वेस्ट करते हो वो लॉन्ग टर्म के लिए होता है, राइट। तो ये चीज़ें आप लोगों को समझ में यहाँ पे आनी चाहिए। आपको कोई क्विक रिटर्न्स यहाँ पे फटाफट यहाँ पे फिलहाल तो नहीं मिलेंगे। सो, आशा करता हूँ दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। तो चाहो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कर सकते हो, फर्दर स्टडी भी कर सकते हो। एंड डीमैट अकाउंट अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, लिंक के थ्रू आप चाहो तो डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो। आपका नाम, कौन सा अकाउंट ओपन किया है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना। तो 25 वीडियो की जो लिस्ट है वो आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे मिल जाएगी। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।